हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Printed suit के नेक डिज़ाइन के बारे में। इसको हमने लेस के साथ डिज़ाइन करना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने पेस्टिंग पेपर लिया हुआ है, आप पेस्टिंग बुकरम भी ले सकते हो या सिंपल बुकरम भी ले सकते हो। तो मैंने जो इसकी लंबाई रखी है पैटर्न की वो चौदह इंच रखी है और जो मैं इसकी चौड़ाई लगाऊंगी वो तो मैं सिंपल ढाई इंच ही लगाऊंगी गला तो इसका, लेकिन ये मुझे जो इसका पैटर्न बनाने के लिए चाहिए वो साढ़े चार इंच का मार्क मैं लगाऊंगी। ठीक है फ्रेंड्स, आप चाहे तो थोड़ा सा और चौड़ा भी बना सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो जो मैं यहाँ पे नेक की ब्रॉडनेस रख रही हूँ वो ढाई इंच रख रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग तीन इंच का गला बनाते हो तो तीन इंच भी रख सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब जो मैं इसकी डीपनेस का निशान लगाऊंगी वो देखिए हम किस तरह से लगाएंगे। वो आप जितना भी आप अपनी डूंघाई में गला रखते हो, छः इंच रखते हो, सात इंच रखते हो, वो अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे छः इंच का गला बनाया है। तो इसको मैं एक चौरस डब्बा बना लूँगी। तो इसमें मैंने राउंड शेप देनी है। आप चाहे तो कोई भी अपने नेक को शेप दे सकते हो, स्वीट हार्ट शेप बना सकते हो या फिर पान शेप बना सकते हो, वी नेक बना सकते हो, कोई भी बना सकते हो। तो नीचे से मैं जो इसकी विड्थ रखूँगी वो साढ़े तीन इंच रखूँगी। ऊपर से लेके नीचे तक हमने एक टेढ़ा निशान लगा देना है, साढ़े चार इंच से लेके साढ़े तीन इंच तक। तो ये जो हमारे पूरे पैटर्न की मार्किंग होगी तो इसको मैं इसी के ऊपर से कट कर दूंगी। और दोस्तों जो इस पैटर्न की पूरी चौड़ाई थी वो आप पूरी पूरी भी रख सकते हो, मैंने इसको फालतू ही लिया था। ठीक है, और यहाँ पे आधा इंच की जो हम ऊपर से मोढे की सिलाई लगाते हैं तीरे की, उसका मैं मार्किंग रखूँगी। साढ़े पाँच इंच मेरा जो गला है वो रेडी रह जाएगा। अभी जिस कपड़े पे भी आप इसको बनाओगे उसके ऊपर इस पैटर्न को रखना है। तो देखिए मेरे ये सलवार का फैब्रिक है और अगर आपके भी कपड़े में इस तरह से जिगजैग बना हुआ है तो आप भी अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसको पैटर्न को उसके ऊपर लगा सकते हो। आप चाहे तो सीधी लाइनों में भी लगा सकते हो या फिर टेढ़ी लाइनों में भी लगा सकते हो, लेकिन मैं इसको टेढ़ी लाइनों में चिपकाऊंगी इस तरह से। ये मेरा प्रेस के साथ चिपक जाएगा। अगर प्रेस वाली बुकरम नहीं है तो इसके चारों ओर आपने बड़े बखे के साथ एक सिलाई लगा लेनी है, रफ सिलाई, वो आप में बाद में उधेड़ सकते हो। तो मैंने आधा आधा इंच देखिए यहाँ से इस तरह से कपड़ा फालतू रखा है। आपने भी इसी तरह से कपड़ा फालतू रख लेना है। आप चाहे तो इस फैब्रिक को फेविक्राइल के साथ चिपका भी सकते हो, जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक दिख रहा है, लेकिन हम इसको लेस के ऊपर ही कवर कर देंगे। तो अभी हमने क्या करना है, देखिए हमारे कुर्ती की हम रॉन्ग साइड लेंगे। ये हमारी कुर्ती की उल्टी साइड है और इसके सेंटर में भी हम एक छोटा सा कट लगाएंगे और पैटर्न के सेंटर में भी मैंने छोटा सा कट लगा दिया है। तो अब देखिए हम इसको इस तरह से नेक का जो हिस्सा है वो नीचे की तरफ सीधा होगा, उल्टी कुर्ती पे होगा। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको सबसे पहले सेंटर में से या तो आप पिनअप कर लीजिए या फिर आपने बड़े बखी के साथ बड़ी जो चाल की सिलाई होती है वो लगा के इसके ऊपर इस तरह से इसको कवर कर देना है। ठीक है, इस तरह से हम सेंटर में एक सिलाई लगा लेंगे बड़े बखे के साथ, बड़ी सिलाई के साथ। तो अब हमने बिल्कुल इसके पास पास किनारे की सिलाई लगानी है। ये हमने बिल्कुल पेस्टिंग के पास पास लगानी है दोस्तों। जैसे हम फिनिशिंग की सिलाई लगाते हैं वैसे ही आपने छोटी चाल करके इसको अटैच करना है अपने पैटर्न को।
ये बहुत ही खूबसूरत लगता है दोस्तों, गला बना हुआ एकदम रेडीमेड, जैसे रेडीमेड कुर्तीज़ आती हैं ना, उनमें डिज़ाइन बने होते हैं Printed suit के, तो वैसे ही ये हमारा सूट बन के रेडी होता है। तो इस तरह से हम जैसे नॉर्मल गला बनाते हैं, अंदर से आधा आधा इंच का कपड़ा रखते हुए कट कर देंगे, छोटे छोटे कट लगाएंगे ताकि हमें फोल्ड करने में कोई दिक्कत ना आए। तो हम इसको राइट साइड पलटेंगे पूरे पैटर्न को। ये देखिए इस तरह से हमने राइट साइड इसको पलट लेना है। तो इस तरह से हम इसको फिनिशिंग दे देंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर प्रेस भी लगा सकते हो या फिर आपने बिल्कुल पास-पास सिलाई लगा देनी है किनारे की, और ये आपने बिल्कुल फिनिशिंग की सिलाई ही लगानी है। ये देखिए हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बेल आइकन के बटन पे ज़रूर प्रेस कर लें, ऑल पे प्रेस कीजिएगा ताकि मैं फ्यूचर में कोई भी नई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो ये देखिए ये हमारी सिलाई लग के रेडी हुई है। तो अब हमने क्या करना है, एक लेस मैं यहाँ पे लूँगी जिसका मैं यूज़ करूँगी और ये फ्लावर लेस है। आप चाहे तो कोई भी किसी भी टाइप की लेस यूज़ कर सकते हो, चौड़ी लगा सकते हो, बारीक लगा सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। अगर बारीक लगानी है तो इसके अंदर से लगाइएगा, अगर इस तरह से लेस लगा रहे हो तो इसके ऊपर रख के ही लगाइएगा। बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनेगा ये दोस्तों आपका। तो याद रखिए आपने अगर वाइट लेस लगा रहे हो तो धागा चेंज कर लीजिएगा ऊपर। कई बार हमें याद नहीं रहता कि हम उसी धागे से ही जैसे सूट बना रहे होते हैं उसी धागे से ही हम अपनी लेस के ऊपर सिलाई लगा देते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से फोल्ड करते हुए आपने यहाँ पे इसको लगाना है लेस को। किनारी आपने अच्छी तरह से बना लेनी है या फिर आप अपनी लेस को काट भी सकते हो। तो इस तरह से हम इसको भी फोल्ड करते हुए इसके ऊपर लेस लगा देंगे। और दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि ये डिज़ाइन आपको, सिंपल सा डिज़ाइन है, बहुत ही प्यारा लगता है बना हुआ गले के ऊपर। और इस सूट के घेरे में भी मैंने आपको लेस अटैच करनी सिखाई थी, वो आप मेरी पहली वीडियो में देख सकते हो। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी दोस्तों।
जहाँ पे हमने पहले सिलाई लगाई है उसके थोड़ा सा करीब छोड़ के हमने एक और सिलाई लगानी है ताकि ये पूरी तरह से बैठ जाए लेस हमारी।
ये पूरे नेक पे आपने इसी तरह से सिलाई लगा लेनी है दोस्तों। और दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी सी भी समझ में ना आए तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगी। तो इस तरह से आप इसके ऊपर बटन अटैच कर दीजिएगा। आप चाहे तो अगर आपके पास लेस बची है तो उसके फ्लावर्स कट करके जहाँ पे मैंने बटन्स लगाए हैं वहाँ पर आप अपने फ्लावर्स को रख सकते हो एक एक करके। तो वीडियो अगर थोड़ी सी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन के बटन पर ज़रूर प्रेस कर लें। तो मैं चलती हूँ, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Bye bye friends, thanks for watching.